CPAC Board Exam में Compartment या Essential Repeat लगने पर आगे आप Board Exam कैसे Clear कर सकते हैं, आज इसी पर चर्चा होगी Class 12 में 5 में से 1 या Class 10 में 5 में से 2 विशय में फेल होने पर आपको Compartment Category में Place किया जाता है 12 में 6 Subjects वाले अगर 2 विशय में फेल होते हैं, तो उन्हें भी Compartment Category में रखा जाता है जब आप 12 में 5 में से 2 या अधिक विशय में फेल होते हैं, तो आपको Essential Repeat Category में Place किया जाता है Compartment और Essential Repeat Category में एक बड़ा अंतर है Compartment वाले चाहें, तो केवल उसी एक विशय का एक्जाम दे सकते हैं, जिसमें RT लगा है, यानि Repeat in Theory लगा है जबकि Essential Repeat वालों को सारे Subjects का एक्जाम एक बार फिर से देना होता है इसे आप एक Simple Example से समझ सकते हो मानलो एक Student Class 12 का Board Exam देता है, उसके पांच विशय है दो विशय में उसके RT लग जाते हैं यानि Physics और Chemistry में मानलो वो Fail हो जाता है रिजल्ट में उसका Essential Repeat लिखाता है इसका मतलब यह है कि अब उस Candidate को अगले Board Exam में इन दो सब्जेक्ट के अलावा बाकी के तीन विशय का एक्जाम भी फिर से देना होगा यानि Next Board Exam में उस Student को पांचों विशय के एक्जाम फिर से देने होगे अगर आपने 2023 में अस्कूल से As a Regular Student Exam दिया है तो Board Exam को क्लियर करने के लिए आपको प्राइवेट कैनिडेट के रूप में अपलाई करना होगा अज प्राइवेट कैनिडेट हर उच्छातर सी बीएसी Board Exam के लिए उनलाइन अपलाई कर सकता है जो कि पहले एक बार As a Regular Student Exam दे चुका है 2024 के लिए जब भी प्राइवेट कैनिडेट का फार्म आएगा मैं एक्जाम सब के टेलिग्राम चैनल पर उसका लिंक सेयर कर दूँगा अगर आपने हमारे टेलिग्राम चैनल को अब तक जोईन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है आज ही से जोईन कर लिजे प्राइवेट कैनिडेट का अप्लिकेशन फार्म आप खुद से ऑनलाइन भर सकते हैं अस्कूल का इसमें कोई रोल नहीं होता है कमपार्टमेंट कैटेगरी वाले चाहें तो केवल उसी सब्जेक्ट के लिए अपलाई कर सकते हैं जिसमें आर्टी लगा है Otherwise, फेलूर और इसेंसियल रिपीट कैटेगरी के अंतरगत आप फिर से सारे सब्जेक्ट का एक्जाम भी दे सकते हैं इसे भी आप सभी एक एक एक्जामपल से समझ सकते हो मालनों की एक स्टूडेंट क्लास 12 बोर्ड इक्जाम में फिजिक्स में फेल हो जाता है बाकी सभी विशाय में वो पास है ऐसे सिचुएशन में उसके रिजल्ट में कमपार्टमेंट लिखाता है अब उस स्टूडेंट के पास ओप्सन होगा कि अगले साल वो या तो केवल फिजिक्स का पेपर दे दे अंदर कमपार्टमेंट काटेगरी लेकिन अगर उस स्टूडेंट का मन हो कि फिजिक्स का पेपर तो मुझे देना ही है लेकिन बाकी चार सबजेक्ट जिसमें मैं अल्रेड़ी पास हो उसका भी पेपर मुझे देना है तो सिब्यसी उसे रोकता नहीं है इस कंडिशन में वो स्टूडेंट अंडर फेलूर काटेगरी और इसेंशियल रिपीट काटेगरी सारे सबजेक्ट का एकजाम एक बार फिर से दे सकता है अब मान दो अगले साल वो स्टूडेंट सारे सबजेक्ट का पेपर फिर से देता है फिजिक्स का पेपर क्लियर भी कर लेता है लेकिन इस बार वो केमिस्ट्री में फेल हो जाता है उस सिचुएशन में आप ये मत सोचना कि आपके लास्ट येर वाला केमिस्ट्री का मार्क्स कैरी फोवर्ड हो जाएगा फिर आपके रिजल्ट में केमिस्ट्री में आटी लिखा होगा और आपको फिर से केमिस्ट्री का पेपर देना होगा 12 में अगर किसी के 6 विषय हैं और 2 में 80 लगा है तो compartment category में एक बार में किसी एक ही paper का exam दे पाएंगे वरना आप failure category के अंतरगत सारे subjects के लिए एक बार फिर से apply कर सकते हैं जब आप 6 में से 5 विषय में pass हो जाएंगे तो आपको overall pass declare कर दिया जाएगा In that case, last paper को clear करने के लिए आप under improvement category apply कर सकते हैं fee की बात करें तो 300 रुपए per subject और practical के लिए अलग से 150 रुपए लगेंगे जो practical में already pass हैं और केवल theory में fail हैं यानि they have only RT or repeat in theory and result उन्हें फिर से practical नहीं देना होगा जो marks practical में आपने last year secure किया है वही इस बार भी आपको मिल जाएगा private candidates का admit card online आता है जबकि mark seat post के माध्यम से आपके घर पर भेजा जाएगा private candidates के लिए form भरते वक्त कोई document upload नहीं करने होते I am expecting that in the next 2-3 weeks cbse private candidates के लिए online application form अपने आधिकारिक website पर जारी कर देगा जैसा कि मैंने पहले बताया जब भी ये form आएगा मैं exam सबके telegram channel पर आप सभी को update कर दूँगा अगर अब भी cbse private candidate या cbse board exam को लेकर आपके मन में कोई doubt हो कोई सवाल हो तो आप बही चक हो exam सबके telegram channel या instagram पर हमें message कर सकते हैं link वीडियो के description में मौझूद है